चलिए दोस्तों, लेके आ गया हूं आपके लिए और एक जबरदस्त video. And the new year is going to start with a bang, big bang. दोस्तों आपको तो पता है हमारे जो upcoming smartphone for the next month, ये जो सीरीज होता है महीने में एक बार करते हैं, सबसे पॉपुलर होता है, आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। और ये जो वीडियो है दोस्तों आपको इतना ज्यादा पसंद आएगा, आई प्रॉमिस यू. जब आप सुनोगे फोन्स जो लॉन्च होने वाले हैं उनके नाम, you are going to be very very happy. इसीलिए ये वीडियो एंड तक ध्यान से देखिए। लेकिन दोस्तों फोन्स बताने से पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम एक नया वीडियो अपलोड करते हैं। वैसे दोस्तों और एक चीज बोल दूं, इस स्टूडियो में अपकमिंग वाला ये लास्ट होगा, अगला जो अपकमिंग होगा नए स्टूडियो में होगा ऑब्वियसली। और एक चीज दोस्तों, 25 तारीख है आज, क्रिसमस है। Very very merry merry Christmas to you. जी हाँ, मजे कीजिए। This 2020 I tell you only 5 days remaining, निकल जाएंगे, ये भी निकल जाएंगे दोस्तों, and 2021 will arrive very very soon. चलिए बात करते हैं फोन्स के बारे में। अभी सबसे पहले दोस्तों बता दूं मैं आपको जो कंफर्म्ड फोन्स हैं वो बताऊंगा। बहुत सारे ऐसे भी फोन्स हैं जो लगता है कि लॉन्च होने वाला है, वो भी बताने वाला हूं। लेकिन सबसे बड़ा जो लॉन्च होने वाला है इस महीने में वो होगा Samsung Galaxy S21 series. जी हाँ, सब स्पेसिफिकेशंस आ गए हैं। इनफैक्ट तीन अलग-अलग फोन्स होने वाले हैं, S21, S21 plus, S21 ultra. Ultra में जबरदस्त कैमरा सेटअप होने वाला है ऐसे कहा जा रहा है। लेट देम कम, उसके बाद में देखेंगे। जैन 14 को ग्लोबल लॉन्च होगा शायद, एंड उसके बाद में एक हफ्ते के अंदर इंडिया में आने वाला है। So yes, I am looking forward to it. दूसरा जो कंफर्म्ड है दोस्तों, शायद पहले ही हफ्ते फर्स्ट या सेकंड वीक में लॉन्च हो जाए, OPPO Reno 5 Pro 5G। जी हाँ, ये जो फोन होने वाला है ये कहा जा रहा है कि डायमेंसिटी 1000 प्लस इस प्रोसेसर पे होगा, वरना ये Qualcomm Snapdragon 765 पे आ जाएगा। 90 हर्ट्ज स्क्रीन होने वाली है। वैसे भी आपको पता है कैमरास वगैरह रेनो के अच्छे होते हैं, वैसे ही it is expected that Reno 5 भी अच्छे कैमरा के साथ आएगा, फास्ट रिफ्रेश रेट वगैरह होने वाला है, and will see it very soon. शायद 10 तारीख के अंदर ही लॉन्च हो जाए OPPO Reno 5 Pro 5G। दोस्तों वीवो की तरफ से शायद X60 आ जाए, ये 90% कंफर्म्ड है, 100% कंफर्म नहीं है। लास्ट वीक ऑफ जैन में ये आ सकता है। याद रखिए X50 जो गिम्बल वाला, अ, कैमरा वाला स्मार्टफोन था वो लॉन्च हो गया था इंडिया में, तो उसका सक्सेसर X60 जो है वो भी लॉन्च हो जाएगा और जैन में देखने को हमें मिलने वाला है। अ, कहा जा रहा है कि Exynos 1080 प्रोसेसर वगैरह होने वाला है, 120 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट, 4300 मिली एम्पियर की बैटरी। अब आने दीजिए, उसके बाद में सब कुछ बताएंगे, but this is also looking very very interesting. अब इस X60 series में कैमरा कैसे होगा वो I am curious about it. और दोस्तों ये जो अगले फोन्स हैं वो थोड़े इंटरेस्टिंग हैं। जियो फोन्स, यस, वीवो के साथ पार्टनरशिप की है जियो ने, गूगल के साथ पार्टनरशिप की है, अलग-अलग वेंडर्स के साथ पार्टनरशिप उन्होंने की हुई है, और ऐसे लग रहा है कि जैन में उनका एक स्मार्टफोन आ जाए। And no, this is not going to be 5G, this is going to be a budget 4G smartphone. जी हाँ, और 5-6 हजार इस प्राइस रेंज के अंदर, yes, for the masses launch होने वाला है। तो जियो का स्मार्टफोन बजट स्मार्टफोन आ सकता है जैन 2021 में। चलिए अब बात करते हैं कुछ फोन्स की जिसमें ट्रिपल एट होने वाला है। अब दोस्तों मी 11 जो है ये कंफर्म्ड है, बहुत सारे रूमर्स वगैरह हैं। क्वालकॉम के लॉन्च इवेंट में ऑलरेडी शाओमी ने बता दिया था कि सबसे पहला हमारा फोन होने वाला है ट्रिपल एट पे। मैं बात कर रहा हूं Mi 11 सीरीज की, Mi 11 and Mi 11 Pro शायद आने के बाद देखेंगे। अब दोस्तों चाइना में ये दिसंबर 28 परसों के दिन लॉन्च होने वाला है, तो शायद जैन में आने के स्ट्रॉन्ग चांसेस है शाओमी की तरफ से। अब देखेंगे, like I said 100% sure नहीं हूं, बट अबाउट 80-85% श्योर हूं कि आ सकता है जैन में Mi 11 या फिर Mi 11 Pro। लेकिन दोस्तों एक फोन के बारे में शाओमी की तरफ से मैं श्योर हूं आने वाला है, <laughs> क्योंकि अनाउंस कर दिया है, टीज भी कर दिया है। 5 जैन को लॉन्च होने वाला है, जिसका नाम हो सकता है Mi 10i। अब वो क्या नाम है ये पता नहीं है, उसमें 108 मेगापिक्सल होने वाला है ये पता है। एंड, uh, अगर आप मुझे गेस करने को कहते हो तो 100% दोस्तों ये Redmi Note 9 4 नहीं, Redmi Note 9 Pro 5G जो चाइना में लॉन्च हुआ था वही Mi 10i के नाम से इंडिया में आने वाला है Jan 5th। I am pretty sure nearly 100%, 99.99%। और दोस्तों शाओमी के बारे में बात कर रहा हूं तो बता दूं कि उनकी जो के सीरीज होती है, K30 वगैरह बहुत पॉपुलर थी। K40 series जो है वो चाइना में लॉन्च होगी, नहीं इंडिया में जैन में मुझे नहीं लगता है आने वाला है, बट, uh, फेब मार्च अगले महीनों में अगला अपकमिंग जो है उसमें मैं जरूर बताऊंगा, बट चाइना में लॉन्च हो रहा है K40 series. चलिए दोस्तों अब बात करते हैं शाओमी के सब ब्रांड, नहीं अब सब ब्रांड नहीं, वो इंडिपेंडेंट ब्रांड हो गया अब। एंड, uh, उनका POCO M3, yes ये जो फोन है दोस्तों ये आने वाला है जैन में। And again it is a rebranded, जैसे पोको के बहुत सारे फोन्स हैं वैसे ही ये भी है M3 जो, और किस फोन का रीब्रांड होगा, जो चाइना में Redmi Note 9 4G आया था या फिर इंडिया में Redmi 9 Power आया था, उसी का थोड़ा सा इधर उधर चेंज करेंगे और POCO M3 के नाम से लॉन्च कर देंगे जैन में। और दोस्तों उड़ती उड़ती खबरें आ रही है, now take this with a pinch of salt, इसके बारे में I am not sure, but Poco का एक गेमिंग फोन भी आने वाला है, एक फ्लैगशिप लेवल का gaming phone. Wow, POCO gaming phone, अब नाम क्या होगा क्या होगा ये कुछ भी पता नहीं है, बट उड़ती उड़ती खबरें आ रही है कि जैन में पोको का गेमिंग फोन आने वाला है। I think you have heard this first time right here. और दोस्तों एक ब्रांड जो पिछले एक दो महीने से ठंडा था वो शायद ओवरड्राइव पे जाने वाला है, मतलब सीधा फिफ्थ गियर से ही चालू हो जाएगा 2021। मैं बात कर रहा हूं रियलमी की। तीन अलग अलग सीरीज लॉन्च हो सकते हैं जैन में ही, वो भी स्मार्टफोन के ही। सबसे पहले X7, ऑलरेडी टीजर्स वगैरह आ गए हैं, तो X7 series Jain में I am 100% sure launch होने वाली है। उन्होंने टीजर्स भी कहे हुए हैं और बताया भी है कि भाई डायमेंसिटी प्रोसेसर्स बेस्ड वाले जो रियलमी फोन्स हैं वो लेके आने वाले, तो X series definitely, X7 series जो है वो डेफिनेटली जैन में आने वाली है। साथ में खबरें ऐसी भी हैं कि रियलमी की जो नंबर सीरीज है, रियलमी 8 सीरीज, जिसमें दो फोन्स होने वाले हैं, that also might get launched in Jan. Yes, मतलब 8 सीरीज तो है ही, नंबर सीरीज उनकी, साथ में X7 series जो डायमेंसिटी बेस्ड है वो है।
और तीसरी दोस्तों बीच में ऐसे खबर आई थी कि Narzo 30 Series जिसमें अगेन दो तीन फोन्स होने वाले, वो भी जैन में लॉन्च हो जाए। अब जैन के एंड में हो जाएगा या फिर फेब में हो जाएगा, but I will tell you what, these three series are confirm to get launch Jan में। जैन में एक कंफर्म है, एक्स सीरीज कंफर्म्ड है, 8 सीरीज भी लॉन्च हो जाए। Narzo 30 जो है ये शायद जैन या फेब में चली जाए। सो दो महीने में तीन तीन अलग अलग सीरीज हमें Realme की तरफ से मिलने वाली है। That's crazy. और दोस्तों Realme की बात कर रहा हूं तो बता दूं आपको कि Realme Race इस दिसंबर में बीच-बीच में ये नाम आ रहा है। जी हाँ, उन्होंने कहा भी है कि triple eight based Realme Race ये फोन लॉन्च होने वाला है। बट मेरे हिसाब से दोस्तों जैन में ये globally लॉन्च हो जाएगा, शायद यूरोप में वगैरह लॉन्च हो जाएगा और उसके बाद में इंडिया में आएगा। But we'll be able to see a triple eight based phone, Realme phone, Realme Race in Jan, that's for sure. वैसे दोस्तों बहुत सारे और भी फोन्स हैं बट ये कंफर्म नहीं था इसलिए मैं नहीं बता रहा हूं। फॉर एग्जांपल Samsung का फ्लैगशिप एस सीरीज है, उसके साथ में एम एंड ए सीरीज के भी कुछ फोन्स लॉन्च होने वाले हैं, शायद जैन में ही आ जाए। एक तो इधर ए सीरीज का या फिर एम सीरीज का या फिर एफ सीरीज का, इनमें से एक फोन डेफिनेटली लॉन्च होगा, इतना मैं कहता हूं। I don't know which one but it will launch in Jan. साथ में दोस्तों इन्फिनिक्स लेके आएगा, yes I am pretty sure about it. Tecno लेके आएगा, I am pretty sure about it. शायद नोकिया भी लॉन्च कर दे उनका और एक फोन इंडिया में, आई ओनली होप कि वो अच्छे प्राइस पे आ जाए। बट, uh, नोकिया का फोन आने वाला है, टेक्नो का आएगा, इन्फिनिक्स का आने वाला है एंड Samsung का जो बजट एम ए सीरीज का या फिर एफ सीरीज का होता है वो भी आ जाए। सो बहुत सारे, बहुत सारे फोन्स लॉन्च होने वाले हैं जैन में and that's why I said the new year is going to start with a big bang, really big bang. वैसे दोस्तों कैसे लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा, yes, if you have forgotten it, like जरूर कीजिएगा, smash that like button. Yes, रुकता हूं मैं आपके लिए चाहिए तो, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। वैसे दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep Trakin and stay safe.